नमस्कार, खबर 24 आवर्स में आपका स्वागत है और मैं हूं ajitesh Mishra. आप मेरे साथ देख रहे हैं मेरा शहर मेरी खबर। मेरा शहर मेरी खबर में बात करेंगे तो आपके शहर की खबरों की और अपने रिपोर्टर से जानेंगे उस खबर की असली पड़ताल तक की खबर। सबसे पहली खबर का रुख करते हैं, हरियाणा में मेक इन हरियाणा की शुरुआत भले ही हो रही है, तमाम नारे लग रहे हैं, तमाम वादे और दावे किए जा रहे हैं, लेकिन मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने किसानों को राहत देते हुए कहा है कि वो तमाम लॉजिस्टिक हब के लिए किसानों की उपजाऊ जमीन को नहीं लेंगे। आखिरकार क्या कुछ पूरी खबर है, तमाम जानकारी के साथ हमारे साथ लाइव जुड़ेंगे हमारे संवाददाता संवाददाता संदीप गोयल। संदीप, आपसे जानना चाहते हैं कि आखिरकार जिस तरीके से लगातार मेक इन हरियाणा को शुरुआत करने की बात कही जा रही थी, अब सीएम का बयान आया है, किसानों को काफी कुछ राहत होगी।
जी बिल्कुल अजीतेश, यहाँ बता दूं कि जिस तरह से सीएम खट्टर का यहाँ पर बयान आया है, उन्होंने कहा है कि जो उपजाऊ हरियाणा में जमीन है उनको किसानों से नहीं लिया जाएगा।
जी।
साथ ही साथ उन्होंने ये बातें भी साफ कर दी हैं कि आने वाले समय में जो मेक इन हरियाणा है, जो जिस तरह से केंद्र सरकार मेक इन इंडिया चला रही है, उसी तरह सरकार अब खट्टर सरकार है जो हरियाणा में मेक इन हरियाणा चलाने जा रही है। इसका साफ जो, जो कार्रवाई है उस पर यह है कि देखिए आने वाले समय में जो हरियाणा में विकास बढ़ाया जाएगा, कंपनियों को लगाया जाएगा और साथ जो हरियाणा में रोजगार पैदा किए जाएंगे।
जी।
तो ये जो खबर है उसमें अब साफ खट्टर सरकार ने यह कह दिया है कि जो किसानों की जमीन है, जहां पर प्लॉट हो, प्लॉट लगने हैं और जहां पर बिल्डिंगें बननी है, वहां पर ऐसी जगह पर वो बिल्डिंगें नहीं बनाई जाएंगी, ना ही किसानों से उस जमीन को लिया जाएगा जो उपज की जो जमीन है, जहां पर किसान खेती करते हैं और जहां पर फसल लगाई जाती है, तो ऐसी किसानों की जमीन नहीं ली जाएगी।
जी।
साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि देखिए अगर आप किसान चाहते हैं कि अगर आप ज़मीन बेचना चाहते हैं, आपकी फसल नहीं लग पा रही है या कुछ ऐसे आर्थिक हालात हैं आपकी और आप जो है आपकी ज़मीन बेचना चाहते हैं तो आपकी ज़मीन भी ले जा सकती है, लेकिन उसमें आपके दोनों जो पक्ष हैं और जो सरकार है उनकी राय मिलनी चाहिए। तो ये जो बात है वो सरकार ने कहा है यहाँ पर, और किसान है जो इस, इस बात के बाद काफ़ी खुश नजर आ रहे हैं।
जी।
उनका कहना है कि देखिए अगर जैसी हमारी समस्याएं होंगी और जैसे हम चाहेंगे उसी तरह से यहाँ पर खट्टर सरकार उस पर फैसला ले पाएगी। तो ये जो खबर आई है, सरकार ने किसानों के लिए राहत भरी खबर दी है और उन्हें जो एक डर सता रहा था कि देखिए भूमि अधिग्रहण होगा और तमाम जो ज़मीनें हैं, या बात करें उपजाऊ ज़मीन हो या फिर बंजर ज़मीन हो, अब जो खट्टर ने कहा है कि देखिए उपजाऊ ज़मीन हम नहीं लेंगे, हम वही ज़मीन लेंगे जो किसान देना चाहता हो, या फिर ऐसी फसल किसान, ऐसी ज़मीन जहाँ पर जहां पर किसान को नुकसान ना हो और उनकी फसल को बर्बाद ना किया जाए।
जी।
तो ये जो बात है ये किसानों के लिए काफ़ी राहत की बात सामने आई है।
संदीप, आपको लगता है कि सीएम के इस बयान के बाद जिस भूमि अधिग्रहण बिल को लेकर तमाम किसानों के मन में असमंजस थी कि सरकार किसी भी जमीन को अधिग्रहण कर लेगी, सरकार उपजाऊ जमीन को अधिग्रहण कर लेगी, किसानों को थोड़ी सी राहत मिली होगी और कहीं ना कहीं भूमि अधिग्रहण बिल पर उन्हें भरोसा हुआ होगा।
जी देखिए, खट्टर सरकार ने यहाँ पर साफ कर दिया है कि देखिए आपकी उपज अगर इस जो ज़मीन है अगर वहाँ पर उपज हो रही है या फसल हो रही है तो जो भूमि अधिग्रहण होगा वो कंपनियों को जो दिया जाएगा ज़मीन, वो कोई ज़बरदस्ती यहाँ पर नहीं ली जाएगी।
जी।
अगर आप चाहते हैं कि आपकी आप ज़मीन बेचना चाहते हैं, सरकार को देना चाहते हैं या किसी आ, किसी बड़े प्रॉपर्टी डीलर को या जो यहाँ पर कंपनी लग सके उनको अगर देना चाहते हैं तो आपकी पूरी तरह से राय ली जाएगी, उसके बाद ही आपको आगे की कार्रवाई की जाएगी।
जी।
तो ये जो राहत भरी खबर यहाँ पर किसानों को मिली है और किसान जब ये खबर मिली है किसानों को तो किसान को कहीं ना कहीं भरोसा हो गया है सरकार पर कि देखिए हमारे साथ किसान, सरकार ऐसा कुछ नहीं करना चाहती जिससे कहीं ना कहीं किसान आपदा में आए, उनको जिनको प्रॉब्लम हो। तो ये जो बात है, अब किसान काफ़ी खुश हैं इस खबर से, तो अच्छा लग रहा है किसानों को यह सुनकर कि सरकार उनके साथ खड़ी हुई है। तो ये जो खबर है ये काफ़ी अच्छा सरकार ने किसानों के लिए की है। जी।
संदीप, इसके साथ ही साथ आपसे जानना चाहते हैं कि आखिरकार जिन लॉजिस्टिक हब की बात हो रही है, आखिरकार हरियाणा में वो कौन-कौन सी जगह है जहां पर ये तमाम लॉजिस्टिक हब बनाने की बात की जा रही है?
भूमि और जहाँ पर इंडस्ट्री एरिया आसानी से लगाया जा सके ताकि दिल्ली एनसीआर से रिलेटेड वो जगह मिल सके जहाँ पे आसानी से कारोबार को बढ़ाया जा सके। तो ये जो जगह होंगी यहाँ पर देखना होगा कि कौन से किसानों का कब तक ये किसानों की ज़मीन है जो वो लगा दे दी जाती है और कब तक पूरा खाका तैयार किया जा सकता है सरकार की ओर से। तो ये जो अभी है फाइनल नहीं हो पाया है कि कहाँ कहाँ ये ज़मीनें लगेंगी और कहाँ कहाँ ये फैक्ट्रियाँ जो हैं वो उद्योग लगेंगे।
जी।
अभी आने वाले समय में ही सरकार की ओर से एक ब्लू प्रिंट दोबारा से तैयार किया जाएगा जिसमें बताया जाएगा कि सरकार कौन कौन सी जगहों में इंडस्ट्री एरिया लगाना चाहती है और जहां पर किसानों की ज़मीन को अधिग्रहण किया जाएगा और आने वाले समय में किसानों को जो राहत है और जो पैकेज है वो दिए दी जाएंगे। तो ये अभी तक खबर यहाँ पर सामने आ रही है। जी।
तो शुक्रिया संदीप तमाम जानकारी के लिए। तो साफ तौर पर अगर हम बात करें लॉजिस्टिक हब की, तो जहां एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मेक इन इंडिया की बात करते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ हरियाणा में मेक इन हरियाणा की शुरुआत हो भी चुकी है। मुद्दा किसानों का था तो किसानों को राहत देते हुए मनोहर लाल खट्टर ने साफ कर दिया कि वो किसानों के साथ खड़े हैं। मेरा शहर मेरी खबर में अगली खबर का रुख करते हैं। अगली खबर फरीदाबाद के बल्लभगढ़ से है, जहां पर बस डिपो के तीन घंटे तक बंद रहने के बाद लोगों को बस स्टैंड पर काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। पूरी खबर के साथ हमारे साथ जुड़ेंगे खबर 24 आवर संवाददाता विशाल कौशिक। विशाल, आखिरकार जिस तरीके से तमाम स्मार्ट सिटीज बनाने की बात की जाती है, पूरे देश में कई जगह कई लोगों को सुचारू रूप से तमाम यातायात की प्रबंध करने की बात की जाती है, ऐसे में बस डिपो थोड़ी देर के लिए नहीं, तीन घंटे से ज्यादा समय के लिए बंद हो जाती है। आखिरकार मामला क्या था?
जी अजितेश जी, मैं आपको बता दूं, कल यहां पर जो तीन घंटे का जो, जो समय है उसके भीतर 125 जो बसें हैं वो बंद रहीं, जिसमें ये बल्लभगढ़ का जो बस बस डिपो है, यहाँ से बहुत से लोग जो जो कि दिल्ली, गुड़गांव, पलवल बहुत सी जगहों पर जाते आते हैं, उन्हें बहुत ही ज़्यादा जो कठिनाइयों का सामना करना पड़ा है।
जी। जी।
कल तीन घंटे का समय बहुत ज़्यादा होता है।
जी। जी।
तीन घंटे के समय में 125 जो बसें बंद रही हैं, उसकी वजह से यात्रियों को बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ा है।
शुक्रिया विशाल तमाम जानकारी के लिए। तो भले ही बात यहाँ पर तीन घंटे की हो, लेकिन अगर हम बात करें तो काफी लोगों को यहाँ पर बस स्टैंड पर परेशानी का सामना करना पड़ा। मेरा शहर मेरी खबर में वक्त छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद आप वापस आएंगे तो आपको बताएंगे कि आखिरकार गेस्ट टीचर्स को कोर्ट द्वारा अब कौन सा झटका लगा है। और मेरा शहर मेरी खबर में ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। ब्रेक पर जाने से पहले आपको बताया था कि हम जब ब्रेक के बाद आएंगे तो आपको बताएंगे कि आखिरकार तमाम गेस्ट टीचर्स को कोर्ट ने कौन सा झटका दिया है। आपको बता दें, तमाम गेस्ट टीचर्स द्वारा लगातार पूरे हरियाणा में प्रदर्शन हो रहे हैं, पुतले दहन किए जा रहे हैं सरकार के सरकार के तमाम मंत्रियों के, लेकिन गेस्ट टीचर्स पर अब कोर्ट भी सख्त होता नजर आता है। पूरी खबर के साथ हमारे साथ था लाइव जुड़ेगी खबर 24 आवर संवाददाता रिंकल गुप्ता। रिंकल, गेस्ट टीचर्स को लगातार झटके पे झटके मिल रहे हैं, अब कोर्ट भी कहीं ना कहीं उन पर सख्त हो गया है।
जी अजितेश, अजितेश आपको बता दूं कि हरियाणा और पंजाब हाई कोर्ट ने अब गेस्ट टीचरों को एक तगड़ा झटका दे दिया है, जो झटका लगातार सरकार से भी उन्हें मिल रहा था।
जी
अब आपको बता दूं अजितेश की गेस्ट टीचर जो हैं, जो कि 10 साल पहले गेस्ट टीचरों को बच्चों को पढ़ाने के लिए सरकारी स्कूलों में रखा गया था, लेकिन उन शिक्षकों को बड़ा झटका दे दिया गया, उन्हें उनके पद से हटाने के लिए कह दिया गया है। उन, उन शिक्षकों के लिए बहुत तगड़ा झटका है और बहुत बड़ी बात है। सभी शिक्षक इससे काफ़ी नाराज़ नज़र आ रहे हैं। गेस्ट टीचरों ने लगातार प्रदर्शन हर जगह पर जारी रखा है और आपको बता दूं वित्त मंत्री कैप्टन अभिमन्यु का भी हाल ही में पुतला फूका है और साथ ही उन्होंने जो रामविलास शर्मा हैं उनका भी पुतला फूकने के लिए बात कही है कि उनका भी पुतला वो फूकेंगे। और साथ ही लगातार प्रदर्शन का दौर जारी है। शिक्षक जो है लगातार प्रदर्शन के लिए आतुर हो रहे हैं और जगह-जगह प्रदर्शन करके अपना प्रदर्शन जो है जता रहे हैं। और इस, इससे ये साफ जाहिर होता है, आप अजितेश जी आपको बता दूं कि जो शिक्षक हैं उनमें, उनमें काफ़ी रोष हो गया, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके रोजगार है उनसे छिन गए, तो उसे शिक्षक जो है काफ़ी परेशान नजर आ रहे हैं। और इसी को लेकर हाई कोर्ट ने भी, हाई कोर्ट की जो बेंच है उसने ये आदेश दे दिया है कि अब शिक्षकों को हटाया जाएगा। साफ तौर पर ये बात कह दी है हाई कोर्ट ने।
रिंकल, बात अगर हम गेस्ट टीचर्स की करें तो पहले तो सरकार के खिलाफ जा रहे थे, सरकार के पुतले फूके जा रहे थे, अब कोर्ट ने जब सख्ती दिखाई है, कोर्ट ने झटका दिया है, तो अब तमाम गेस्ट टीचर्स का आगे का जो इरादा है वो क्या कुछ नजर आ रहा है?
जी अजितेश, अजितेश आपको यहाँ पे बता दूं, कई गेस्ट टीचरों से जिस तरीके से हमने बात की, आ, सभी गेस्ट टीचरों का यही कहना है कि उनका रोज़गार अगर उनसे छीन लिया जाएगा तो वो कहाँ जाएंगे, क्या किससे गुहार लगाएंगे। उन्होंने हाई कोर्ट से भी गुहार लगाई है। लगातार इस पर जो गेस्ट टीचर हैं वो ये बात बोल रहे हैं, तमाम गेस्ट टीचर जो हैं परेशान नजर आए हैं और ये बात बोल रहे हैं कि वो इसी तरह से अपना विरोध जारी रखेंगे और लगातार सरकार के खिलाफ भी, अगर सरकार इस पर कोई कार्रवाई कर दी तो सरकार के खिलाफ अन्यथा अगर हाई कोर्ट इस पर कार्रवाई करता है तो आगे सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे और भी आगे जाएंगे, उसमें गुहार लगाकर वो अपनी जो मांगे हैं उनको पूरा करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि उनका ये साफ तौर पर कहना है कि जिस तरीके से उनको नौकरियों से हटाया जा रहा है तो फिर वो कहाँ जाएंगे और किस तरह से वो अपना जीवन यापन करेंगे बिना काम के।
शुक्रिया रिंकल तमाम जानकारी के लिए। तो गेस्ट टीचर्स लगातार अपना प्रदर्शन भले ही कर रहे थे, पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खून से खत लिखा गया, फिर सीएम के आवास का घेराव करने की कोशिश की गई, बदले में लाठियां मिली, फिर केंद्रीय राज्य मंत्री कृष्णपाल गुर्जर के घर के घेराव किया गया और उनका पुतला दहन किया गया, उसके बाद कैप्टन अभिमन्यु का पुतला फूंका गया, लेकिन अब कोर्ट भी इन पर सख्त हो गया है। अब आने वाली राह जल्द ही पता चलेगी कि आखिरकार गेस्ट टीचर्स का अगला फैसला क्या होगा। मेरा शहर मेरी खबर में हम अगली खबर का रुख करेंगे। आपको बता दें कि अब मोदी सरकार की तमाम योजनाओं को उनके असल मकसद तक पहुंचाने के लिए हरियाणा सरकार अग्रसर नजर आ रही है। हरियाणा सरकार की कोशिश है कि मोदी सरकार की तमाम योजनाओं को सुनिश्चित किया जाए और आखिरकार एक डेडलाइन बनाई जाए कि आखिरकार वो योजनाएं कब तक पूरी हो जाएंगी, कौन-कौन सी वो योजनाएं हैं, कब तक वो पूरी होंगी, उनकी डेडलाइन क्या है, उन्हें पूरा करने की शुरुआत कब से होगी। इन तमाम सवालों के जवाब के लिए चलते हैं अपने संवाददाता अंकुर शर्मा के पास। अंकुर, आखिरकार वो कौन-कौन सी योजनाएं हैं जिन पर हरियाणा सरकार अब अमल करती नजर आ रही है और खास तौर पर तब जब मोदी सरकार का एक साल का कार्यकाल पूरा हुआ है और वो अपने कामकाजों का बखान कर रहे हैं। जी
अजितेश, जो आपको बता दूं कि फिलहाल जो जो मेन मोटिव है वो दो अभियानों को और तेजी में लाने का है।
जी
एक तो उसमें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का आंदोलन अभियान है, माफ कीजिएगा, और दूसरा है स्वच्छ अभियान जो नरेंद्र मोदी ने बड़े जोर शोर से चलाया था। अब उन दोनों इन दोनों अभियानों को हरियाणा में तेजी देने के लिए बात की गई है। जो मनोहर लाल खट्टर के जो पी अधिकारी प्रवक्ता हैं गुप्ता जी, उन्होंने अधिकारियों से बात की और साफ तौर पर कहा कि इन दोनों अभियानों को एक रफ्तार देने की जरूरत है।
जी।
उन्होंने अधिकारियों से अधिकारियों से साफ तौर पर कहा कि इन अभियानों को शुरू करने के जो भी लागत आएगी, जो इनकी विकास में जो भी काम आए, बाधा आएगी, उनको हटाने के लिए जल्द से जल्द प्रयास किए जाएं, तेजी में आ सके अभियान।
जी शुक्रिया अंकुर तमाम जानकारी के लिए। तो बिल्कुल अगर हम बात करें यहाँ पर आ, मोदी सरकार की तमाम योजनाओं की, तो जिन योजनाओं को हरियाणा सरकार द्वारा पूरा किया जा सकता है उनकी शुरुआत हो गई है। मेक इन इंडिया जहां मोदी सरकार ने बात कही तो हरियाणा ने मेक इन हरियाणा यहां पर शुरू किया और उसके बाद जिस योजना की शुरुआत मोदी सरकार ने हरियाणा में जाकर की थी, जिसको नाम बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ दिया गया था, उसकी शुरुआत यहाँ पर हो रही है। मेरा शहर मेरी खबर में हम अगली खबर की ओर बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि आखिरकार जिस गुर्जर आंदोलन को लेकर देश की रेलवे मंत्रालय को अगर हम बात करें, 100 करोड़ से ज्यादा का नुकसान हुआ, काफी ट्रेनें यहां पर रद्द हुई, तमाम आम जनमानस को मुश्किलों का सामना करना पड़ा, पटरियां टूटी, ट्रेनों के रूट बदले गए। अब वो गुर्जर आंदोलन यहां पर खत्म होता नजर आता है। जी हां, आखिरकार सरकार पांच फीसदी आरक्षण तक मान गई है और साथ ही साथ इस पूरे मामले पर अब गुर्जर आंदोलन में कहीं ना कहीं जो चिंगारी थी, जो आग का रूप ले चुकी थी, वो यहाँ पर थमती नजर आ रही है। इस पूरी खबर के साथ हमारे साथ जुड़ेंगी रिया पांडे। रिया, आखिरकार लगातार जिस गुर्जर आंदोलन की बात हो रही थी, जिस गुर्जर आंदोलन ने लगभग राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश तीन राज्यों को हिलाकर रख दिया, आखिरकार अब वो खत्म हुआ है। क्या कुछ बातचीत तय हो पाई?
जी जी अजितेश, आपको बताना चाहेंगे कि जो गुर्जर आंदोलन है पिछले कई दिनों से जो चल रहा था लगातार, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कतों का भी सामना करना पड़ा आम पब्लिक को, क्योंकि वो रेल की पटरियों पे बैठ के कर रहे थे, जिसकी वजह से कई ट्रेनें निरस्त कर दी गई थी और ट्रेनों का आवाचलन भी बहुत नुकसान पहुंचा है इसको कहीं ना कहीं अगर रेल विभाग को भी पहुंचा, आमजन को भी पहुंचा, लेकिन इतने कड़े आंदोलन के बाद कहीं ना कहीं सरकार ने एक अपना रुख लिया और इस आंदोलन को ख़त्म करने का एक प्रण बनाया और गुज्जरों से बातचीत की, जिससे कि ये आंदोलन खत्म हो चुका है अब।
जी जी जी
और अब काफ़ी लोगों को राहत भी मिल रही है, ट्रेनों का संचालन सही तरीके से चल रहा है, तो ये आंदोलन अब थम चुका है और इसमें बीच का रास्ता भी निकल चुका है, बातें भी हो चुकी हैं।
रिया, अगर हम बात यहाँ पर पांच फीसदी आरक्षण की करें तो गुर्जर गुर्जर आंदोलन की अगर हम बात करें तो जो तमाम आंदोलनकारी थे वो इससे ज्यादा आरक्षण की मांग कर रहे थे। क्या ये बीच का रास्ता निकालकर यहीं पर तमाम चीजें खत्म होती हैं, या जो मांग है वो आंदोलन तो भले ही खत्म कर दिया गया लेकिन मांग जो है वो आगे जारी रहेगी?
जी, बीच का रास्ता ये निकला है जी कि जो राज्य सरकार है और आरक्षण विभाग जो है उन्होंने ये कहा है कि जो पिछड़ा वर्ग है उसे अल, अलग से इनको पाँच प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा।
जी
तो इस वक्त इस पे सहमत बनी है और इस पे गुज्जर लोग माने गए हैं कि उनको जो आरक्षण चाहिए था वो आरक्षण अब उनको मिल रहा है, पाँच प्रतिशत आरक्षण अब गुज्जरों को मिल रहा है, जिससे काफ़ी खुशियां भी आ चुकी हैं उनके बीच में, काफ़ी उत्साह है आरक्षण को लेके कि उनकी मांगें पूरी हुई।
जी
उनको लग रहा है कि इतने दिन के आंदोलन के बाद जो उन्होंने इतनी कड़ी, उनको लगता है कि काफ़ी कड़ी मेहनत की उन्होंने, जो आरक्षण के लिए मांग करा उन्होंने इतने दिनों से बैठ के, महिला हो या पुरुष हो सब लोग एक साथ बैठ के इस पे प्रदर्शन कर रहे थे, इस वजह से आज उनकी मांगें पूरी हुई और वो काफ़ी खुश हैं और पाँच प्रतिशत उनको आरक्षण मिल चुका है।
जी शुक्रिया रिया तमाम जानकारी के लिए। तो बिल्कुल गुर्जर आंदोलन यहाँ पर खत्म होता नजर आया है, लोगों को थोड़ी सी राहत यहाँ पर जरूर नजर आएगी, खासतौर पर उन लोगों को जिन लोगों को ट्रेनों में सफर करना है, क्योंकि पिछले काफी समय से जब से गुर्जर आंदोलन शुरू हुआ काफी कुछ लोगों को यहाँ पर ट्रेनों में मुश्किल हुई, कई ट्रेनों के रूट बदले गए और खास तौर पर कई लोगों को जहां जहां सही समय पर और जल्दी पहुंचना था ट्रेनों के जरिए काफी कुछ मुश्किलें यहाँ पर खड़ी उनके लिए हुई हैं। मेरा शहर मेरी खबर में अब अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। खबर हरियाणा से है। आपको बता दें लगातार जिस तरीके से तमाम खिलाड़ियों की उपेक्षा का आरोप सरकार पर लगता रहा है, लेकिन अब हरियाणा में नई सरकार आने के बाद कोशिश यहां पर ही है ये है कि आखिरकार तमाम खिलाड़ियों को तमाम सुख सुविधाएं दी जाएं। आपको बता दें कि हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का कहना है कि अब खिलाड़ियों को घर बैठे नौकरी मिलेगी और अगर जिस तरीके से तमाम मुश्किलों का सामना उन्हें करना पड़ता है अपने करियर के दौरान, करियर के बाद अपनी नौकरी के लिए, उन तमाम चीजों को सरकार अब बैठे बिठाए हल कर देगी। कैसे हल करेगी, कब तक ये काम शुरू करेगी, इस पूरी खबर के साथ हमारे साथ जुड़ेंगे खबर 24 आवर संवाददाता धीरज मिश्रा। धीरज, आखिरकार तमाम खिलाड़ियों की सहूलियत को देखते हुए अनिल विज ने एक बड़ा ऐलान कर दिया है कि खिलाड़ियों को घर बैठे नौकरी मिलेगी। कैसे मिलेगी ये नौकरी?
जी अजितेश जी, जो खेल मंत्री हैं अनिल विज, वो एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने एक बयान दिया कि जो सूबे के जो खिलाड़ी हैं अब उनको दिक्कतों, जो नौकरी की जो दिक्कतें आती थी उनको ख़त्म कर देंगे और कुछ ही महीनों में आने वाले समय में वो वाले हैं एक जो के खिलाड़ी हैं वहाँ जाकर अपना जो तमाम मेरिट लिस्ट है वो वहाँ पूरा जो है विवरण दे और उसके हिसाब से उनको जो नौकरियाँ दी जाएंगी।
जी।
उन्होंने ये भी साफ कर दिया कि इससे पहले जो नौकरियों में जो बंदर बांट का सिलसिला चल रहा था उसको ख़त्म किया जाएगा और जो मेरिट होगा जिसका उन खिलाड़ियों को चयन किया जाएगा और उसको नौकरी मिलेगी। और आपको बता दें कि सूबे में सरकार हरियाणा सरकार पहले वो काफ़ी आवाज़ दावे कर रहे थे खिलाड़ियों को लेकर कि खिलाड़ियों को सम्मान मिलेगा। और हाँ जी जी देखिए बात करें हम जो कौन कौन से खिलाड़ी होंगे, अगर हम बात करें तो हरियाणा से जितने भी खिलाड़ी होते हैं चाहे वो कोई सा भी खेल। जी अजितेश जी, जो खबर है वो उन तमाम खिलाड़ियों के लिए बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ही राहत की खबर है कि जिस तरीके से अनिल विज ने जो बयान दिया है वो एक कार्यक्रम में शिरकत करने आए थे और उन्होंने ये बयान दिया कि जो प्रदेश के खिलाड़ी हैं उनको नौकरियों के लिए धक्के नहीं खाने पड़ेंगे। अब उनको एक ऐप लॉन्च करने वाले हैं हरियाणा सरकार, जिसके तहत वहाँ पे खिलाड़ी अपना जो बायोडाटा है वो उसको उसमें संलग्नित करें और जो बंदर बांट का जो सिलसिला चल रहा था खिलाड़ियों की नौकरियों को लेकर उसे ख़त्म किया जाएगा। तमाम जो बातें हैं वो अनिल विज ने एक कार्यक्रम के दौरान कही। इससे पहले आपको बता दें कि जब सरकार बनने से पहले जो बीजेपी नेता थे उन्होंने साफ कर दिया था कि जो खिलाड़ियों को जो असली सम्मान है वो उनकी सरकार में मिलने जा रहा है। जब सूबे में और केंद्र में एक साल लगभग होने जा रहा है, आठ साढ़े आठ महीने हरियाणा सरकार को होने जा रहे हैं, तो ये जो एक खबर आई है, ये जो एक बयान आया है, ये कहीं ना कहीं उन तमाम खिलाड़ियों को राहत देगी। क्योंकि अगर हम बात करें अभी कुछ दिन पहले ही जो ओलंपिक शूटर अनीता सैयद थी उनको कहीं ना कहीं नौकरी के धक्के खाने पड़ रहे थे। कहीं ना कहीं मनोहर लाल जो खट्टर हैं, हमारे जो मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने तमाम रैलियों में ये साफ कर दिया था कि इनको ये जो पद है ये मिल जाएगा, खिलाड़ी पद मिल जाएगा, लेकिन अभी तक कहीं ना कहीं उनको वो पद नहीं मिला। और भी कुछ खिलाड़ी ऐसे हैं जिनके नाम सामने आए कि उनको खेल में अपना योगदान देने के बावजूद भी उनको वो अभी हक नहीं मिला है जो उन्हें मिलना चाहिए था। लेकिन जिस तरीके से जो ये खबर आई है, जिस तरीके से अनिल विज ने जो बयान दिया है, ये कहीं ना कहीं उन खिलाड़ियों को राहत देगी जो खेल में अपना योगदान दे रहे हैं और उनको नौकरी के धक्के खाने पड़ते हैं। जी।
धीरज, अगर हम बात यहाँ पर खिलाड़ियों की करें तो वो कौन कौन से खेल के खिलाड़ी होंगे, कौन कौन सी श्रेणी के वो खिलाड़ी होंगे जिनको यहाँ पर घर बैठे बिठाई नौकरी देने की बात हरियाणा के मंत्री कर रहे हैं?
जी, बात करें हम खिलाड़ियों की तो वो प्रदेश के खिलाड़ी तो होंगे ही, साथ साथ जो अपना खेल में योगदान देने के साथ ओलंपिक में जो अपना तिरंगा का परचम लहराते हैं, देश की शान को बढ़ाते हैं, वो तमाम खिलाड़ी होंगे जिनको हरियाणा में नौकरी दी जाएगी।
शुक्रिया धीरज तमाम जानकारी के लिए। तो बिल्कुल तमाम खिलाड़ियों की सहूलियत को देखते हुए यहाँ पर हरियाणा सरकार का बड़ा ऐलान, बड़ा फैसला कि अब तमाम खिलाड़ियों को बैठे बिठाई नौकरी मिलेगी, उनकी योग्यता होनी चाहिए और नौकरी भले ही उन्हें खेल कोटे से मिले या जो भी जो कार्यक्रम है सरकार द्वारा तय किया जाए उसके अनुसार मिले, लेकिन उन्हें नौकरी यहाँ पर देने के लिए सरकार प्रतिबद्ध नजर आ रही है। मेरा शहर मेरी खबर में अगली खबर का रुख करते हैं। अगली खबर करनाल से है। करनाल की अगर हम बात करें तो करनाल में 21 जून को विश्व योग दिवस मनाने के लिए तमाम तैयारियों का जो दौर है वो जारी है और पूरा करनाल इस वक्त उस योग शिविर को लगाने में, उस योग शिविर में आने के लिए आतुर नजर आ रहा है। क्या कुछ तैयारियां चल रही हैं ये बताएंगे हमें खबर 24 आवर संवाददाता तोशी शर्मा। तोशी, आपसे जानना चाहती है कि आखिरकार 21 जून विश्व योग दिवस को लेकर तैयारियां कैसी चल रही हैं?
जी जितेश, मैं आपको बता दूं कि इक्कीस जून को विश्व योग दिवस के रूप में मनाया जाएगा, जिसको लेकर करनाल में एक योग शिविर का आयोजन किया गया है, जिसको लेकर करनाल का पूरा प्रशासन उसके लिए मुस्तैदी से जुटा हुआ है, जिसमें 3000 से अधिक छात्र इसमें भाग लेंगे, जिसमें 50 प्राइवेट और 18 सरकारी स्कूलों के विद्यार्थी भाग लेंगे, जिसमें वहीं प्रशासन द्वारा निर्देश दिया गया है कि जितने भी विद्यार्थी हैं बीस बीस विद्यार्थी पे एक टीचर उन पे मौजूद रहेगा, ट्रेनर।
जी
वहीं इसमें जित, जितने भी प्रतिभागी जो योग शिविर में भाग लेंगे वो प्रशिक्षित हो, बिना प्रशिक्षित अप्रशिक्षित किसी भी छात्र को इसमें भाग लेना नहीं दिया जाएगा। वहीं प्रशासन की ओर इनको टी शर्ट वितरित किए जाएंगे।
शुक्रिया तोशी तमाम जानकारी के लिए। तो बिल्कुल लगातार अगर हम बात करें, ये पहला मौका होगा शायद पूरी दुनिया में जब एक दिन पूरी दुनिया मनाएगी विश्व योग दिवस। यहां पर होगा, सड़कों पर, घरों पर, मैदानों में लोग एक समय पर योग करते नजर आएंगे। वाकई में ये नजारा अद्भुत होगा। और साथ ही साथ अगर हम यहां पर बात करें तो भारत का एक बड़ा योगदान इसमें नजर आता है, क्योंकि जब भारतीय प्रधानमंत्री अमेरिका पहुंचे और यूएन में इस मुद्दे को उठाया और इस मुद्दे पर अगर हम बात करें तमाम देश साथ नजर आए और 21 जून की बात करें तो उस तारीख को विश्व योग दिवस मनाने के रूप में तमाम देश तैयार हो गए। मेरा शहर मेरी खबर में फिलहाल इतना ही, लेकिन खबर 24 आवर्स पर खबरों का सिलसिला जारी है। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।